तो आज मैंने सरफ चाह लिया है क्योंकि जब बच्चे उठेंगे तो ब्रेकफस्स बनाओंगी आज बटाटा भजी तो वो रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी कोई नहीं आप लोगो भी आता होगा और मुझे भी आता है तो कोई बात नहीं मैं वीडियो में एड कर दूं चाह पीने के बाद मिलते हैं और मेरी कल वाली वीडियो देखी कि नहीं इंट्रस्टिंग सी थोड़ी और साथ तो देख लेना प्लिस जिनोंने नहीं देखिए उसके लिंक मैं दे दूंगी तो प्लिस होवी चेक कर लेना चलिए मिलते हैं नेक्स मतलब थोड़े देर मैं एंट किछन में और यहां पर मैं आ गई हूं किचन में और यह सलाइजर लिया है मैंने मैं इसे भी ऑन-lain मंगा एं और इसमें मैं पाने डाल के और अच्छ से साथे मतलब जो प्टेटो से उसको स्लाइस कर लोंगे तक कि मेरेकों भजी बनाने माल ईजी हो जाएं और ठीचें जो आप मतल सथे साथ कम से कम 6-8 अंड बलेडा वैं पट्ला कट हुआ है ईसके बद से मैं इसे रख MALE कि रख दूंगी साइड में और आप कभी भी बटड़ा कट कर हो है तो उसे पानी में रखेंआ और यहांपर मैं ले जबंगो और एक लिप मेरी mix हो गई है तो मैं आपको बता दूँ मैंने बेसन में क्या कर डाला है बेसन है काली मेरिच है लाल मिलची पाउडर है चाट मसाला है और गरम मसाला नमक, खल्दी डाल के मैंने mix कर लिया और मैंने कोई सोडा वगरा नहीं डाला है क्योंकि ये homemade बेसन है ये एक निए द्बगा पिनगा कंवाय तो मैं थोड़ा मोटा ही पिसवाती हूं ताकि अबह जी जो हो crispy बने जैसे लड़्डो के लिए बेसन पिसवाते हैं वैसे ही मैं पिसवाती हूं बहुए भजी वगेरा के लिए और अपना गरम मसाला नमक हल्दी तो सब खाली नमक हल्दी डाल के बनता होगा एक बार एससे बना के देखें मैं ऐसा जो भी है डाला है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दोगी तो प्ली सा वहां से चेक कर लेना तो इसा भी दो तीन बार मैं आपको फ्राइ करके द अच्छा लगता और ठंड़ा होने पर बिल्कुर अच्छा ने लगता तो चलिए इससे फ्राइ कर लेते हैं झाल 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 और यहां पर बटटा बजी फ्राइए करके हो का है तो मैंने ग्रीन चिली मतलब फ्लेक्ट कर लिया है बीच में से मैंने उसको चीला लगा के बेसन में डीब करके उसके फ्राइ कर रहे हो सिर्यस लिगाई से बटटा बजी के साथ बहुत अच्छा लगता है आप एक बर जुरूर प्राइ करके देखें जो मसाले में इसमें डाली हो न उससे ही बहुत चाटपटा बन जाता है आपको अंदर चाट मसाला वगेरा भरने की जुरूरत नहीं पड़ती मिर्शी के बजी में तो इसे मैं एंजोई करने वाली हूं चाई के साथ चलिए मैं मिलते हूं आप से बाद में है गाइस फाइनली हो गया बटटटा बजी बनाके बचे लोग आपने देखा मैंने पैसे में क्या क्या डाला अगर नहीं देखा तो मैं उसमें लीग दूंगे डिस्ट्रिफन बॉक्स में तो प्लीज आप हाँ से चलर चोलो मैं इसे एंजोई करते हूं फिर आप से बाद में लिए और यहां पर ब्रेक्वस्ट करने के बाद वापस आ मैं किचन में और आप देख सकते हो मैंने पूरा बरतन वागेरा सुझे क्लीन कर लिया था तो अभी मैं बनाने लगी हूं ताल राइस क्योंकि मैंने आपको अगली वीडियो में बताया था कि आटा खतम हो चुका है और हमारे ब्लॉक्डान को जाधा ही बढ़ गया है क्यो कि मैंने आपको बताया कि कुछ-कुछ सबजिया भी नहीं है अभी घर में इस समय कि कि सोसाइटी से अंदर बाहर करना भी मना कर दिया है तो थोड़ा ये प्रॉब्लम हो रहा है तो अभी फिलाल सिफ दाल राइस लगाऊंगी और आलू भुजिया बनाऊंगी तो यहां प है और यहां पे अलू बुजा के लिए अलू कट दिया है खतम और अभी करना है एक लस्तिंग करना है। कि इसे बनाए है अलू की भूजिया बनानी है तो उसकी रज़ी शेयर करोंगे हम लोगी उपिसाइड वाले जाधा तर आलू की भूजिया बहुत खाते हैं अब कैसे बनाती हो आपको दिखाऊंगे चली बनते हैं बात में और मुझे बात कहने थी जिस जब भी मैं वीडियो में खाती हूं वह वीडियो कोई जाधा देखता नहीं है आम मुझे कमेंट बॉक्स बताएं कि मैं हर वीडियो में खाऊं तो आप लोग मेरी वीडियो जाएं पिके और में तो इसमें में अलू भूजया बनाने वाली हूँ एक सेट चावल रख दिया है मैंने और इसमें मैं तेल डाली हूं और लोखन की कड़ाई लिए इसमें मैं पंच फोरं डालोंगी पंच फोरं जैसे मेथी अजवाइन मंगरेल राई जीरा ऐसे डालके तो मैंने इसमें डाल दिया है और गरम हो जाएगा अच्छे से क्योंकि मस्टर्ड ऑइल है इसलिए इसको अच्छे से स्मोकी प्लेम पर गरम करना है और चिप्स के तरह कट किया है अगर आप आलू-फुजिया बनाते तो कुछ इसी टाइप का कट करेंगे तो पकने में भी इसे अच्छा होता है और चुक्ड़े टुक् стран में में पहलkiej नहीं होते तो अरो फोड़ी क्रिश्पी बनती है तो इसको से भूण के लूंगे और इसको ढिभ़नके पठना नहीं यहां आपको तो जो भजी बनाया था मैंने तो उसका भी लेक दूँगे तो फ्लीज आप वहां से चेक कर लेड़ा कुछ-कुछ क्लिप पैना निस हो जाता है तुर बड़ा टेंचन हो जाता है लोगों को लगता है कि नहीं हम बताना ही नहीं चाहते बर ऐसा कुछ भी नहीं है बर टक्या आप भान रखें तो यहां पर यालू भुजिया हो जाएगा तो फिर मिलती हूं मैं आपको लग चुका है और खाना बनाने के बाद मुझे बैट्षिट चेंज करना था मिडल रोम का जो बच्चों का रोम है तो मैं इस पर चदर डालने आ गई हो एक्चुली यह जो मैट् कर सकते हैं जब लॉक्डाउन फुलेकर तो थोड़ा मैट्रेस हम लोग चेंज करने वाले फिलाला भी टैंपर वरी चला रहे हैं तो इस पर मैं आपको चदर डालने की ट्रिक बता रही हूं मैं चदर को दोनों साट से गार्ट लगा रही हूं आपने मतलब होस्पिटल सब देखा होगा जब चदर डालते तो इसी तरह डालते हो लो तो इससे ना काफी मतलब चदर अच्छे से टाइड भी बैठता है और मतलब बच्चे कितना भी खेले कुदे और टस्से मस्त नहीं होता है और आप चाहिए तो एक से दो हफता ऐसे चदर रह सकते और देख सकते दो मिनिट नहीं लगा मुझे बड़ा मजा था ऐसे चदर लगाने में और इसे लगा के मैं आपको लास्ट में दिखाती हूं कि इसका लूप कैसा लग रहा है और इस चदर मैंने ऑनलाइन मंगाया था 3D एफेक्ट है तो अब इसका लिंक है कि नहीं पता नहीं मैं दे पा सब काम हो गया और मैं अभी लंच के लिए बैठों मैं आपको दिखाती हूं लंच में क्या कर रहे हूं आप एगवार की भाजी है अलू भुजिया है आम का अचार है आम की चटनी करेला और दाल सिंपल दाल है और बास्मूति जाइस हाई फाइनली लंच हो गया और लंच होने के बाद आ गई हूं वीडियो का एंड करने के लिए लेकर उससे पहले मुझे कुछ जरूरी बात करनी है यह जो मैं वीडियो बनाती हूं किसी फाल्तू लोगों के लिए नहीं बनाती हूं जिनको कुछ काम धंदा नहीं है न तो लोग दूसरे के इस पर जाके वीडियो पर कमेंट करते उल्टा सिधा जिनको कुछ पता नहीं है न तो फाल्तूगिरी किया मत करो एक है रिया चौदरी करके तुझे नहीं क्ले खाना है तू मत खा मैं किसी को सजिस्ट नहीं कहती कि तू क्ले खा चाय मत खा समझी अगर मे ब्रेंड की बात कर रहे हो न वह ब्रेंड ने सामने से मुझे 400 से जादा फोटो सेंड की है क्योंकि उनको पता एक मैं यूटूबर हूं समझे अगर जिसको ज्यादा चरवी है तो अपनी चरवी अपने तक रखो दूसरों में मत कुसाओ काम वही करते हैं जिनको कुछ काम धंदा नहीं रहता है हम लोग है न एक शरीव घर से हैं हमको कोई फालतुगीरी करने को नहीं आता है समझे न इस बात को तो इस बात को गाट मान लेना और मेरे अगर चैनल पर आके मुझे अगर उल्टा सिधा कमेंड किया तो मैं डायरेक रिपोर्ट करूंगी आप अभी लायक नहीं तुमके लायक हो मेरे को सब को सीधा करना आता है समझे मेरे क्ले खाओं ने खाओं मेरी जिंदगी है तुमारी परसनल लाइफ नहीं है तुमारे परसनल लाइफ में मैं इटरफेर करने नहीं आ रही हूं यह मेरी जिंदगी है मैं उसको कैसे भी खाओं और ज्यादा तेज हूँ और मुझे कंप्लेन करने में दो मिनिट नहीं लगेगा सबकी आईडी बंद हो जाएगी तो इस बात का आप ध्यान रखना किसी को भी कोई भी यूटुबर को अगर आप लोग ने ज्यादा उल्टा सिधा बोला ना तो सब के पास इतना पावर है कि वो मोड़ दो सकते है उसे लुझे ऑम्हें के मिड़ना है लोग क्या मेरे को सिखाएंगे चोरी करने के लिए तो तो मेरे नाद में लगना नहीं वरना मैं तोड़के रख दूंगी और चैनल तो जो बंद होगा उसके आगे की बात की जिन्दगी बरबाद भी हो जाएगी समझ जाना यह लोग वही कमेंट करते जिनको कुछ भी नहीं है नले पड़े नले काम नंदा नहीं कुछ नहीं बस बेकार में जानेगा दूसरे एक रॉक करके है जो फालतु में सब के चैनल पर मैंने देखा तो मेरे को तो बोलना नहीं और मैं किसी के फटे में पढ़ती भी नहीं हूँ और मैं किसी के चैनल पर जाके उल्टा सिधा कमेंट भी कभी मैंने किसी के चैनल पर जाके उल्टा सिधा कमेंट नहीं किया मेरे इतने बड़े-बड़े मैंने सब्सक्राइब करके रखे चानल कि उनने लोग ने मुझे कितना फोटो बेहा, एक यूटूगर को किसी की जरुर्वरत नहीं होती है, लोगों को स्पॉंसर करने के लिए लोग हम को डुनते हैं, हम उनके पस नहीं जाते हैं स्पॉंसर माँगने, इस बात का ध्यान रखना, और स्पॉंसर विडियो में बनात नहीं हूं तो गलत कमेंट मत करना और जो मेरे सब्सक्राइबर है मैं उनके लिए नहीं बोल रहे हूं तो आके फिर से मुझ मार के इसके इंदर बैठना मत नहीं तो सीधा कर दूंगे मैं मुझे बहुत आता है सीधा करने समझे थजडे वाले ब्लॉग पर समने मुझे करने समझेत इस बात का ध्यान रखें अगर इंसान नहीं उसको क्या बोले जोम इilah बेच आपनी बना ले समझे आगर जो इंसान मिट्टी मृत सकता है था सम्झे डिशाइर मार्ट पर लोगों ने कियसे गलत गलत कमेंट किय तुम आरे वो लंगने आती है हां वो अपने मेहनत से कमाती है तुमको क्या मालों वो पथर बेचने के लिए ही वो सब मिटी बेचने के लिए उनको पोस्ट ऑफिस में जाना पड़ता है अगर सामन नहीं पहुचा तो उनको जाके बग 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 डॉग पिशा बाइगे ना तो अपना भुड भी खराब होगा कीजड़ में पत्थर मारेंगे न तो अपने मूँपे छिटा आएगा ब्लॉग में बनाती हूं ब्लॉग में लोग मुझे क्या बोलते हैं कम्यूनेटी पर आप प्ले के फोटो लगाते हो और ब्लॉग शेयर करते हो और यूटूबर्स को देखो दुनिया बर की फोटो लगा के सेलिंग का और यह सब का लगा के अपने ब्लॉग्स चलाते मैं तो किसी को नहीं बूलने की और सबको मेरे सब्सक्राइबर को पता है अगर कमिनेटी पे फोटो लगाया तो कुसका आया लेकिल हमको ट्राइकवट उठाके इधर से उदर उदर से इधर करना पड़ता है और तुमको नहीं जमता तो तुम दूसरे के चैनल पर मुह मारने जाते क्यों नहीं जानेगा ना मुह मारने जो यह लोग वही करते हैं जिनको सच में कुछ काम धंदा नहीं है सच में और पक्वास तो इतना करेंगे जिसका कोई हिसाब नहीं तो चलिए अभी मैं थोड़ी दिर बाद प्रशाद खाऊंगी तो आपके साथ मिलते हूँ और फाइनली मेरा भी घुसा ठंडा हो चुका है बहुत लोग इतने बेकार होते हैं न सही मैं कि लोगों की लाइफ में उंगलों को उंगली करना इतना पसंद होता है न कि नहीं बोल सकते किसी को कुछ इतने फाल्त हुए तो चलिए छोड़िए आज मैं हैड़फोन से क्र खाओ चाये मत खाओ यह हमारी पसंद है आपको देखना अच्छा लगता है इसके लिए कैमेरे के सामने खाते हैं अब हमें कोई जरुवत नहीं है जर स्बस्रेएब सेंटाना झाल झाल पत्रव काल मूल झाल झाल कि लिए स्टाब राष यद कज बचैने के लिए हमारी आपजिश दूलार वैंड़ों को बचैने हमने की बचैने की अधार रचित हैं कि दुट्ट उड़ सकति हैं कि पव्र वैज़ों को बच्चैने के ऊचित र cleansing क्तुर्स कांस झाल झालो हैओं हम इसमय के अबने कि नव जड़ लाएख लुटार लुटार लुटाराओाओद लुटाराओब सburg्याभड़ लुटाराओब लुटाया लुटाराबगब। कर दुआ हैं का टुआ हैं कादा हॉा झुआ हैं कादा हॉट हैish जार प्रेप उङ कर में कर दोफ़ाया कि कैसा लगा क्रंच बताना मुझे कमेंट में और मैंने थर्सडे को नहीं खाया था फ्राइडे को नहीं खाया था कल थोड़ा सखाया था और अभी आपका सामने जो लिया वह हुए और पर इसके बात एरे कल खाऊंगी नहीं खाऊंगी पता नहीं और कैसे लगी आलू भुजिया की रेसिपी और कौन-कौन ऐसा बनाता है मुझे बताना क्योंकि बहुत से सब्सक्राइबर मेरे यूपी साइट से हैं तो लोग मुझे बताना वो लोग कैसे बनाते हैं और आज मैंने आपको दिखा मैंने चदर कैसे बिच्छा हैं पुरा बा आप लोग बताना मैंने इतना जो बोला वो सही था गलल था प्लीज मुझे कमेंट मुझे बताना अगर आप पर कोई उठाएगा तो क्या आप चूप बैट होगे प्लीज मुझे बताना वीडियो का एंड यहीं पर करती हूं और आज संडे है क्ले आज नहीं आने वाला औ और एक तो सबसे बड़ी ट्राचडी हो गए कि कल मुझे साटेडे वाले रात को मैं सोई थी और न्यूज है कि आमिता बच्चन और अविशेक बच्चन को भी कोरोना पॉजिटिव पाए गया है तो सुचिए जिनके घर में इतने साफ सपाई से रहते हैं उनके घर में कोर आज संडे वाले दिन ही मेरे हजबने नियूज दिया कि कोरोना पॉजिटिव पाए गया है तो हमारा सोसाइटी जो फ्लोर पे हुआ है वो फ्लोर ही सील के रखती है और रही बद पारसल के तो आज संडे था इसके लिए नहीं आया लोग ने मुझे कॉल किया था तो लोग कल पारसल लेने वाले तो मंडे वाले ब्लॉग में अन्बॉक्सिंग होगा ठीक है तो चलिए वीडियो का यहीं करते हूं काफी ज्यादा वीडियो अलंबी हो जाती है और फिर मुझे सेंड करने को पोस्ट करने को बहुत टाइम लेगता है रात को अब लगाती हूं लव यौल